नमस्कार, Aaj Ki Khabar में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। उत्तर प्रदेश में लगातार माफियाओं और बाहुबलियों पर कानूनी शिकंजा कसता जा रहा है। अब इस लिस्ट में एक और नाम शामिल हो गया है, बाहुबली नेता Dhananjay Singh का, जो तैयारी तो 2024 के लोकसभा चुनाव लड़ने की कर रहे थे। सपना तो देखा था चुनाव जीतकर लोकसभा जाने का, पर पहुंच गए जेल, वो भी 1-2 नहीं पूरे 7 साल के लिए। नमामि गंगे परियोजना के मैनेजर अभिनव सिंघल के अपहरण और रंगदारी मामले के मामले में MP-MLA कोर्ट ने बीते दिन सुनवाई करते हुए Dhananjay Singh को दोषी करार दिया। कोर्ट ने फैसला सुनाते हुए jaunpur के पूर्व सांसद Dhananjay Singh को 7 साल की सजा सुनाई, साथ ही 50,000 का जुर्माना भी लगाया, जिससे बाहुबली पूर्व सांसद Dhananjay Singh को बड़ा झटका लगा है। धनंजय 2024 का लोकसभा चुनाव पूरी ताकत के साथ लड़ना चाहते थे। उन्होंने 3 दिन पहले ही jaunpur सीट से लोकसभा चुनाव लड़ने का ऐलान किया था, लेकिन वो सलाखों के पीछे पहुंच गए हैं। उत्तर प्रदेश में Dhananjay Singh अपराधी से माफिया और माफिया से नेता कैसे बने, इसके बारे में आज हम आपको बताने जा रहे हैं। Dhananjay Singh ने हाई स्कूल में ही अपराध का दामन थाम लिया था। साल 1990 का वो दौर जब Dhananjay Singh हाई स्कूल में पढ़ते थे, तभी एक पूर्व शिक्षक की हत्या हुई और पहली बार Dhananjay Singh का नाम इस हत्या में आया। पुलिस इस मामले में Dhananjay Singh के खिलाफ आरोप साबित नहीं कर पाई। यहीं से उन पर आपराधिक मामलों से जुड़े आरोप लगने शुरू हुए। इसके बाद धनंजय साल उन्नीस सौ बानवे में jaunpur के तिलकधारी सिंह इंटर कॉलेज से बोर्ड की परीक्षा दे रहे थे, तभी एक युवक की हत्या हुई और हत्या का आरोप उन पर लगा। इसके बाद 3 पेपर Dhananjay Singh ने पुलिस हिरासत में ही दिए। इंटर पास करने के बाद स्नातक के लिए धनंजय लखनऊ यूनिवर्सिटी में पहुंचे, जहां छात्र राजनीति और सरकारी विभागों के टेंडर में वर्चस्व की होड़ में Dhananjay Singh का नाम भी कई गंभीर आपराधिक मामलों से जुड़ा। स्नातक पूरा करने के साथ-साथ हत्या की साजिश और प्रयास, लूट जैसे गंभीर मामलों से जुड़े आधा दर्जन मुकदमे लखनऊ के हसनगंज थाने में उनके खिलाफ दर्ज हो गए। साल उन्नीस सौ सत्तानवे में बीएसपी नेता मायावती शासनकाल में बन रहे अंबेडकर पार्क से जुड़े लोक निर्माण विभाग के इंजीनियर गोपाल शरण श्रीवास्तव की ठेकेदारी के विवाद में हत्या कर दी गई। हत्या का आरोप एक बार फिर Dhananjay Singh पर लगा और अपराध जगत में Dhananjay Singh का नाम तब तेजी से उभरा। इसके बाद धनंजय फरार हो गए। तब सरकार ने उन पर पचास हजार का इनाम घोषित कर दिया।
हत्या के बाद हत्या के मामले में आरोपी dhananjay singh फरार चल रहे थे और पुलिस उनकी तलाश कर रही थी। पुलिस ने फरार dhananjay singh और उनके तीन साथियों को उन्नीस में भदोही में एनकाउंटर में मार गिराने का दावा किया। पुलिस ने इसके लिए खुशियां मनाई और खूब तारीफें भी बटोरी। बाद में खुलासा हुआ कि एनकाउंटर में मारे गए चारों युवक निर्दोष थे। इस प्रकरण में 22 पुलिसकर्मियों के खिलाफ हत्या का मुकदमा दर्ज हुआ, जो अब भी जिला सत्र न्यायालय में लंबित है। यूपी पुलिस ने उन्नीस में dhananjay singh को एनकाउंटर में मार गिराने का दावा किया था, लेकिन 1999 में dhananjay singh ने कोर्ट में आत्मसमर्पण कर दिया। इसके बाद राजनीति गर्मा गई। सवाल खड़ा हुआ कि एनकाउंटर में मारे गए धनंजय कैसे जिंदा हो गए। इस मामले में 22 पुलिसकर्मियों पर हत्या का मुकदमा दर्ज हुआ था। इस दौरान धनंजय का नाम उन्नीस में राजधानी के चर्चित लॉ मॉर्टिनियर कॉलेज के असिस्टेंट वार्डन फ्रेडरिक गोम्स हत्याकांड और हसनगंज थाना क्षेत्र में हुई संतोष सिंह हत्याकांड में भी जुड़ा रहा। उन पर लखनऊ यूनिवर्सिटी के छात्र नेता अनिल सिंह वीरू की हत्या की कोशिश जैसे आरोप भी लगे। अपराध की दुनिया में नाम कमाने के बाद dhananjay singh ने राजनीति में किस्मत आजमाने का मन बनाया। dhananjay singh 2002 में रारी विधानसभा क्षेत्र से पहली बार निर्दलीय प्रत्याशी के तौर पर चुनाव जीतकर विधायक बने और यहां से इनकी राजनीतिक सफर की शुरुआत हुई। 2007 में उन्हें जेडीयू से टिकट मिला और वो विधानसभा पहुंचे। 2008 में dhananjay singh जेडीयू छोड़कर बसपा में शामिल हो गए। 2009 के लोकसभा चुनाव में बसपा ने उन्हें jaunpur से टिकट दिया और पहली बार dhananjay singh सांसद बने। लेकिन बसपा से उनके संबंध ज्यादा समय तक नहीं चले। मायावती ने 2011 में उन्हें पार्टी विरोधी गतिविधियों में शामिल होने के आरोप में पार्टी से निकाल दिया। इसके बाद से dhananjay singh नेपथ्य में थे। dhananjay singh jaunpur के सिकरारा थाना क्षेत्र के बंसफा गांव के रहने वाले हैं। इनकी पत्नी श्रीकला सिंह वर्तमान में जौनपुर की जिला पंचायत अध्यक्ष हैं। dhananjay singh के निजी जीवन की बात करें तो उसमें भी काफी उथल-पुथल रही। उन्होंने तीन शादियां की। उनकी पहली पत्नी ने शादी के 9 महीने बाद ही आत्महत्या कर ली थी। दूसरी पत्नी डॉक्टर जागृति सिंह घरेलू नौकरानी की हत्या के आरोप में नवंबर 2013 में गिरफ्तार हुई थी। इस मामले में सबूत मिटाने के आरोप में dhananjay singh भी नामजद हुए थे। हालांकि बाद में जागृति से उनका तलाक हो गया। 2017 में dhananjay singh ने दक्षिण भारत के एक बड़े कारोबारी परिवार से ताल्लुक रखने वाली श्रीकला रेड्डी से तीसरी शादी कर ली। मौजूदा वक्त की बात करें तो सजा का ऐलान होने के बाद dhananjay singh का एक बड़ा बयान सामने आया, जिसमें वो चुनाव से दूर रखने के लिए षड्यंत्र रचने का आरोप लगाते हुए भी नजर आए। सुनिए।
ये केवल हमको चुनाव से रोकने के लिए षड्यंत्र रचा गया है। ये, ये केवल हमको चुनाव से रोकने के लिए षड्यंत्र रचा गया है। ये, ये केवल हमको चुनाव से रोकने के लिए षड्यंत्र रचा गया है।
तो वहीं Dhananjay Singh का सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव के साथ मुलाकात करते एक वीडियो भी जमकर वायरल हो रहा है, जिसमें दोनों काफी गर्मजोशी से मुलाकात करते हुए नजर आए थे। दोनों नेताओं का ये वीडियो 4 फरवरी का है, जब लखनऊ के इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान में समाजवादी पार्टी के नेता राहुल सिंह की शादी में अखिलेश पहुंचे तो Dhananjay Singh वहां मौजूद थे। अब इस वीडियो के वायरल होने के बाद कयास लगाए जा रहे हैं कि धनंजय की अनुपस्थिति में इनकी पत्नी सपा के टिकट से चुनाव लड़ सकती हैं। इस मामले से जुड़ी जो भी नई अपडेट होगी उससे आपको रूबरू कराएंगे। फिलहाल के लिए इतना ही। देश और दुनिया की ऐसी ही तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Aaj Ki Khabar.